नमस्कार। मुर्गियों के फार्म में निरीक्षण के लिए एक इंस्पेक्टर आया। तुम मुर्गियों को क्या खिलाते हो? पहला मालिक, बाजरा। इंस्पेक्टर, खराब खाना खिलाता है, इसे गिरफ्तार कर लो। दूसरा मालिक, चावल। इंस्पेक्टर, खराब खाना, इसे भी गिरफ्तार कर लो। संता डरते हुए, हम तो जी मुर्गियों को पाँच पाँच रुपए दे देते हैं कि जो तुम्हारी मर्जी है जाकर खा लो। संता की शादी हो गई। संता सुहागरात पर अपनी पत्नी को बड़े प्यार से समझा रहा था कि सबसे प्यार से रहना, सबकी इज्जत करना, उनका विश्वास जीतना, उनका ध्यान रखना, अच्छा खाना बनाना और हमेशा सच बोलना। संता की बात सुन दुल्हन फटाफट बिस्तर से उठी और कमरे का दरवाज़ा खोलकर चिल्लाकर बोली, सब फटाफट अंदर आ जाओ, यहाँ बाबा जी का प्रवचन चल रहा है। गंजा व्यक्ति नाई से बोला, मेरे सिर में तो बाल बहुत कम है, मुझसे तो तुमसे कम पैसे लेने चाहिए। नाई बोला, महोदय मैं आपसे बाल काटने के पैसे नहीं लेता हूँ, बाल ढूंढने के पैसे लेता हूँ।
<laughs> No, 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 no.
एक बार एक रेलगाड़ी में लिखा था, रेलवे आपकी अपनी संपत्ति है। एक चोर ने यह पढ़ा तो पंखा उतारा और लिख दिया, मैं इस संपत्ति में से अपना हिस्सा ले जा रहा हूँ। एक बार ट्रेन में टीटी ने बेंच के नीचे सोए मुसाफिर को बाहर निकालकर टिकट मांगा। मुसाफिर गिड़गिड़ाते हुए कहने लगा, साहब माफ़ कीजिए, एक बार छोड़ दीजिए, मेरी बेटी की शादी है और जाना ज़रूरी है। टीटी ने रहम खा कर छोड़ दिया। इतने में उसकी नज़र दूसरी बेंच के नीचे छुपे नौजवान पर पड़ी। टीटी ने उसको बाहर निकालकर पूछा, क्यों मियाँ, क्या तुम्हारी भी बेटी की शादी है? नौजवान ने शर्माते हुए जवाब दिया, जी नहीं, मैं इनका होने वाला दामाद हूँ। भक्त भगवान से, भारत से अमेरिका तक रोड बनाओ। भगवान, मुश्किल है, कुछ और मांगो। भक्त, बीबी दे दो बिना अफेयर वाली। भगवान, रोड सिंगल बनाऊं या डबल? एक बार बादशाह अकबर अपने दो बेटों के साथ नदी किनारे गए, साथ में बीरबल भी थे। दोनों बेटों ने अपने कपड़े उतारे और नदी में नहाने उतर गए।
बीरबल को उन्होंने कपड़ों की रखवाली करने के लिए कहा। बीरबल नदी के किनारे बैठकर उन दोनों के आने का इंतजार करने लगे। कपड़े उन्होंने अपने कंधों पर रखे हुए थे। बीरबल को इस अवस्था में खड़े देख बादशाह अकबर के मन में शरारत सूझी। उन्होंने बीरबल को कहा, बीरबल, तुम्हें देखकर ऐसा लग रहा है जैसे धोबी का गधा कपड़े लाद कर खड़ा हो। बीरबल ने झट से जवाब दिया, महाराज, धोबी के गधे के पास केवल गधे का ही बोझ होता है, किंतु मेरे पास तो तीन तीन गधों का बोझ है। बीरबल के मुंह से जवाब सुनकर बादशाह अकबर निरुत्तर हो गए। एक बार संता को अकबर के सैनिकों ने पकड़ लिया और दरबार में लेके गए। अकबर, कौन हो तुम? संता, महाराज मैं संता हूँ। अकबर, इतनी रात को हमारे महल में क्या कर रहे थे? संता, कुछ नहीं महाराज, घबराते हुए। अकबर, सैनिकों इसे ले जाओ और बंदी बना दो। संता, महाराज रहम करो, मुझे बंदी मत बनाओ, मुझे बंदा ही रहने दो। अकबर बादशाह और बीरबल में अक्सर मजाक होता रहता था। उस दिन वे दोनों एक दूसरे से छेड़छाड़ कर रहे थे। बादशाह ने कहा, बीरबल तुम्हारी स्त्री अत्यंत सुंदर है। बीरबल ने कहा, हाँ सरकार, पहले मैं भी ऐसा ही समझता था, पर जब से बेगम साहिबा को देखा है मैं अपनी ही स्त्री को ही भूल बैठा हूँ। बादशाह एकाएक झेप गए और उस दिन के बाद से फिर उन्होंने ऐसा मजाक नहीं किया।